आप सभी को पता है कि हाल ही में भारत सरकार के द्वारा अग्निवीर योजना को शुरू किया गया है। ऐसे में आपके मन में भी काफ़ी सारे सवाल उठे होंगे कि आखिर इसके लिए हमें अप्लाई कैसे करना है, हमें पता कैसे चलेगा कि हमारे एरिया में कब ये रैली आयोजित की जाएगी और इस योजना में अप्लाई करने के लिए हमें रजिस्ट्रेशन कब से शुरू करना है। तो आज की वीडियो में आपको इन सभी सवालों के जवाब भी मिल जाएंगे और साथ साथ में आप ये भी सीखेंगे कि कैसे आपको इसे ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं हमारे चैनल YouTube हिंदी। तो अग्निवीर के लिए आपको ये वेबसाइट ओपन करनी है, join Indian army dot N I C dot in. वैसे इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूँ, आप चाहें तो वहाँ पर जाकर भी इसे ओपन कर सकते हैं। इसके बाद आपके सामने ये कैप्चा दिखाई देगा, आपको यहाँ पर इसे फिल कर देना है और एंटर वेबसाइट पर क्लिक करना है, जिसके बाद आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि आप अग्निवीर योजना के लिए एलिजिबल हैं भी या फिर नहीं। उसके लिए आपको यहाँ पर देखिए अग्निपथ लिखा हुआ है, इसके ऊपर जाकर आपको एलिजिबिलिटी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये विंडो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपना स्टेट डालना है, उसके बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट, इसके बाद तहसील, डेट ऑफ बर्थ, क्वालिफिकेशन और यहाँ पे आपकी वैवाहिक स्थिति क्या है वो आपको डालनी है। दसवीं आपकी चल रही है या आपने पास कर ली है वो यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। और इसके बाद नीचे अगर आपने ये फॉर्म पहले भी भरा हुआ है तो यस कीजिए, अगर नहीं भरा है तो आपको नो कर देना है। इसके बाद आपकी हाइट क्या है, आप मेल हैं या फीमेल, वो चीज़ यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। और इसके अलावा यहाँ नीचे किसी भी एक श्रेणी से अगर आप संबंध रखते हैं तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर इसमें से किसी भी श्रेणी से संबंध नहीं रखते हैं तो आप इसे पहले पर ही सेलेक्ट रहने दीजिए। तो ये सब चीज़ें फिलअप करने के बाद आपको चेक एलिजिबिलिटी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप चेक एलिजिबिलिटी पर क्लिक करेंगे तो यहाँ नीचे ये दिखा देगा कि किस किस पोस्ट के लिए यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं और कौन सा फॉर्म यहाँ पर indian army के अंदर निकला हुआ है। जिस प्रकार से यहाँ पे दिखाया हुआ है कि अग्निवीर जनरल ड्यूटी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, टेक्नीशियंस के लिए, क्लर्क के लिए, स्टोर कीपर के लिए। तो इस प्रकार से यहाँ पर एलिजिबिलिटी आप देख पाएंगे। तो ये तो था एलिजिबिलिटी चेक करना। अब हम जान लेते हैं कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपके एरिया के अंदर ये रैली कब आयोजित की जाएंगी और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपको कब स्टार्ट करना है। उसके लिए आपको वापस indian army के इस होम पेज पर चले जाना है और यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे जाना है। नीचे जैसे ही जाएंगे यहाँ पर जे सी ओ, ओ आर और अग्निपथ एंट्री का ऑप्शन दिया हुआ है, आपको यहाँ व्यू ऑल पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप व्यू ऑल पे क्लिक करेंगे यहाँ पर इस अग्निवीर से संबंधित जितनी भी डिटेल है सारी निकलकर सामने आ जाएंगी। तो यहाँ पे ये दिखा देगा कि किस किस स्टेट के अंदर कब कब रैली होनी है और कब आपको इन्हें ऑनलाइन अप्लाई करना है। जिस प्रकार से मैं आपको समझा देता हूँ, पहले यहाँ पर दिया हुआ है कि सिक्किम के अंदर ये रैली कब होनी है उसके बारे में बताया हुआ है। अगर आप अमृतसर से हैं तो यहाँ पर अमृतसर के बारे में बताया हुआ है। हिमाचल प्रदेश से हैं तो यहाँ पर हिमाचल प्रदेश के बारे में बताया हुआ है। आप श्रीनगर से हैं तो श्रीनगर के बारे में यहाँ पर बताया हुआ है। अलवर से हैं तो अलवर के बारे में यहाँ पर बताया हुआ है। इन पीडीएफ को डाउनलोड करके आप अपनी डिटेल देख सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक पीडीएफ यहाँ पर डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ दिल्ली की पीडीएफ, क्योंकि दिल्ली देश की राजधानी है। ज़्यादातर जो स्टूडेंट है वो इस वीडियो को यहाँ पर दिल्ली के देख रहे होंगे। तो यहाँ पर हम इस पीडीएफ को कर लेते हैं डाउनलोड। तो देखिए यहाँ पर दिल्ली के अंदर ये अग्निवीर जो रैली है ये यहाँ पर बताई हुई है कि ये जो मैन की है यानी कि बॉयज़ की जो रैली है वो राजीव गांधी स्टेडियम बवाना के अंदर आयोजित की जाएगी दिल्ली में फ्रॉम 7 सितंबर से लेकर 27 सितंबर के बीच। तो ये रैली यहाँ पर आयोजित की जाएगी। अब देखिए यहाँ पर बताया हुआ है कि इस रैली में हिस्सा लेने के लिए आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इज मैंडेटरी, यानी कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इसके लिए अनिवार्य है। अब मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि आपकी ये रैली 7 से 27 सितंबर को होनी है, तो आप ये वेट मत कीजिए कि उसी समय हम डायरेक्ट रैली के अंदर भाग ले लेंगे, क्योंकि इस रैली के अंदर भाग लेने के लिए आपको ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है वो उससे काफ़ी दिन पहले करना होगा। जी हाँ, अब देखिए मैं आपको बताता हूँ वो आपको कैसे पता चलेगा। वो इसी के अंदर लिखा हुआ है कि registration will be open from 5 जुलाई 2022 टू 3 अगस्त 2022। तो 5 जुलाई से 3 अगस्त के बीच जब आप इसका रजिस्ट्रेशन करेंगे तभी आप 27 सितंबर, 7 सितंबर से 27 सितंबर के बीच होने वाली इस रैली के अंदर हिस्सा ले पाएंगे। अब यहाँ पर एक चीज़ और भी बताई हुई है कि आपको पता कैसे चलेगा कि ये रैली किस पोस्ट के लिए आयोजित की जा रही है, तो उसके लिए भी यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये रैली टेक्निकल्स क्लर्क स्टोर कीपर जो हैं उनके लिए आयोजित की जा रही है। अब इस रैली के अंदर आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए वो भी यहाँ पर बताया हुआ है। टेंथ पास होना चाहिए या फिर आठवीं पास हैं तो भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दिल्ली के एरिया में कौन-कौन सा एरिया आता है जो स्टूडेंट यहाँ पर इस रैली में भाग ले सकते हैं, तो वो चीज़ भी बताई हुई है कि पूरा दिल्ली, गुड़गांव, फरीदाबाद, मेवात और पलवल का जो एरिया है यहाँ के जो रहने वाले स्टूडेंट हैं वो सब इस रैली में भाग ले सकते हैं। तो इस प्रकार से रैली से संबंधित कंप्लीट डिटेल इस पीडीएफ के अंदर दी हुई है। आप भी ज़रूर एक बार इसको अच्छे से डाउनलोड करके पूरी को एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। तो आपको ये तो पता चल चुका है कि रैली कब आयोजित की जाएगी और इसका रजिस्ट्रेशन कब होगा, किन किन एरिया के लिए होगा, किस पोस्ट के लिए होगा। अब हम जान लेते हैं कि इसको आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए आपको वापस ज्वाइन indian army के मेन पेज पर आ जाना है और वापस अग्निपथ पर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको यूजर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। यूजर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर काफ़ी सारे इंस्ट्रक्शन आपको देखने को मिलेंगे, आप चाहें तो इन्हें पढ़ भी सकते हैं। इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपसे संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन है वो पूछी जाएंगी। जिस प्रकार से पहले आपका स्टेट पूछा जाएगा, कौन सा स्टेट है, आपको यहाँ पर अपना स्टेट डाल देना है।
यहाँ पर आपकी जो आईडी है वो आप क्या यूज़ करना चाहते हैं, यूआईडी, इनरोलमेंट नंबर या फिर आधार कार्ड नंबर। तो यहाँ पर आधार कार्ड नंबर सेलेक्ट करके आप अपने आधार कार्ड नंबर यहाँ पर डाल दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम डाल देना है, यहाँ पर फादर का नाम डाल देना है, यहाँ पर आपको अपनी माता का नाम डाल देना है, यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डाल देनी है। और इसके बाद यहाँ नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। इसके बाद आपको यहाँ टिक मार्क पर क्लिक कर देना है और ये कैप्चा यहाँ पर डाल देना है। ये कैप्चा डालने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपकी ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप करना है। ओटीपी डालने के बाद ये कैप्चा आपको यहाँ पर डाल देना है और सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। जिसके बाद जो इन्फॉर्मेशन आपने रजिस्ट्रेशन के समय डाल दी थी वो तो यहाँ पर ऑलरेडी दिखा देगा, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन नहीं डली है उनको आपको डाल देना है। तो यहाँ पे ऊपर वाली इन्फॉर्मेशन डल चुकी है, लेकिन यहाँ पर वैवाहिक स्थिति नहीं डली है, तो यहाँ पर आपको अपनी वैवाहिक स्थिति डाल देनी है और यहाँ पर आपको अपनी हाइट डाल देनी है। इसके बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ पर आपने अपना स्टेट तो डाल दिया था लेकिन डिस्ट्रिक्ट नहीं डाली थी, तो यहाँ पर आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट डाल देनी है, यहाँ पर आपको अपनी तहसील डाल देनी है। इसके बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ पर आपको अपनी एजुकेशन डिटेल डालनी है। तो सबसे पहले हाईएस्ट जो क्वालिफिकेशन है आपने की हुई है वो आपको डालनी है। तो यहाँ पे मैं ट्वेल्थ कर देता हूँ। अगर आप ट्वेल्थ कर रहे हैं तो आपको अपेयरिंग सेलेक्ट करना है, अगर आप कर चुके हैं तो आपको पास्ड वाला सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना बोर्ड सेलेक्ट करना है, आपने ट्वेल्थ है वो किस बोर्ड से की है, C B S E, I C S E या ओपन बोर्ड जो भी है वो आप डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको डालना है कि आपने ट्वेल्थ जो है वो किस राज्य से पास की है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने टेंथ क्लास के सर्टिफिकेट नंबर डालने हैं और यहाँ पर पूछा हुआ है कि क्या आपने अग्निवीर के लिए पहले भी अप्लाई किया हुआ है, अगर किया हुआ है तो यस करना है, अन्यथा इसे भी आपको नो रहने देना है। इसके बाद यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड सेलेक्ट कर लेना है और ये पासवर्ड कुछ इस प्रकार से बनाना है जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है और वही पासवर्ड आपको दोबारा से यहाँ पर टाइप करना है। इसके बाद आपको ये कैप्चा यहाँ पर डाल देना है और आपको सेव डिटेल पे क्लिक करना है।
जिसके बाद आपने जो जो इन्फॉर्मेशन अपनी भरी है उसके अकॉर्डिंग ये दिखा देगा कि आप किस पोस्ट को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जिसके बाद आपको नीचे जाना है तो यहाँ पे दिखा दिया है कि इन चार पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं, general duty, technicians, clerk, store keeper और ट्रेड्समैन के लिए। तो जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसके सामने यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन दिया हुआ है, आपको वहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर आपने हाईएस्ट क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ या फिर ग्रेजुएशन कर रखी है तो आप उसको सेलेक्ट करें, उसी के अकॉर्डिंग हाईएस्ट जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर दिखने लगेंगी। जिसके बाद ये इस फॉर्म से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दिखाएगा, आपको इन्हें पढ़ लेना है और उसके बाद आपको यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद जो जो इन्फॉर्मेशन आपने भरी थी वो तो यहाँ पर दिखाएगा ही, उसके अलावा आपके फ़ोटो और सिग्नेचर भी यहाँ पर आप अपलोड कर सकते हैं। और जो चीज़ें आपने अपने फॉर्म के अंदर नहीं भरी थी वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करके उन्हें भी भर सकते हैं। जिस प्रकार से अगर आपने अपना धर्म नहीं भरा है तो वो भी आप यहाँ पर भर सकते हैं। आपने अपनी श्रेणी सेलेक्ट नहीं की है तो वो भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर दीजिए। उसके बाद आपको अपनी फ़ोटो चूज़ करनी है।
और फ़ोटो का साइज़ मैं आपको बता दूं कि पाँच के बी से बीस के बी के बीच ही होना चाहिए, इससे ज़्यादा या फिर इससे कम नहीं होना चाहिए। अगर आपको मालूम नहीं है कि फ़ोटो का साइज़ कैसे कम या फिर ज़्यादा किया जाता है तो आई बटन पर क्लिक करके मेरी ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। इसी प्रकार से यहाँ पर सिग्नेचर का भी ऑप्शन दिया हुआ है। सिग्नेचर के लिए भी यहाँ पर साइज पाँच से दस के बी होना चाहिए, तो वो भी आपको यहाँ पर अपलोड कर देने हैं। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको यहाँ कम्युनिकेशन डिटेल पर क्लिक करना है। कम्युनिकेशन डिटेल के अंदर आपको अपना कंप्लीट एड्रेस डालना है। इस प्रकार से आपका होम नंबर क्या है, आपका पूरा एड्रेस, विलेज, आपका गांव कौन सा है, आपका स्टेट कौन सा है, आपकी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, आपकी तहसील कौन सी है, आप किस ब्लॉक में रहते हैं, पिन कोड नंबर क्या है, पुलिस स्टेशन क्या है, पोस्ट ऑफिस क्या है, और आपका जो टेलीग्राम यानी कि पोस्ट ऑफिस कौन सा पास में है, वो चीज़ें आपको यहाँ पर भर देनी है। ये सब चीज़ें डालने के बाद आपको यहाँ ऊपर आना है और अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कोरस्पॉन्डिंग एड्रेस दोनों सेम ही है तो आपको यहाँ पर टिक मार्क कर देना है, जिससे आपने जो इन्फॉर्मेशन परमानेंट एड्रेस में भरी है वो यहाँ एज इट एज कॉपी हो जाएगी। लेकिन अगर आपका एड्रेस अलग है तो यहाँ पर आप बिना टिक मार्क किए हुए अलग एड्रेस डाल सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ नीचे आना है और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने चौथा नंबर यहाँ पर डिटेल पूछी जाएंगी, जिस प्रकार से आपकी कैटेगरी क्या है तो वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देनी है जनरल। और अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं, आपके पास स्पोर्ट्स की सर्टिफिकेट है तो यस कर सकते हैं, नहीं है तो नो ही रहने दीजिए। एनसीसी है तो इसे भी यस कर दीजिए, नहीं है तो इसे भी नो रहने दीजिए। इसके बाद यहाँ पर ये पूछेगा कि अगर आप इनमें से किसी विशेष श्रेणी से आते हैं तो उसे आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ नीचे आना है और यहाँ पर आपको अपनी हाईएस्ट जो क्वालिफिकेशन है वो डालनी है। इसके बाद यहाँ नीचे अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो ये डालना खास ज़रूरी नहीं है। इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये आपकी एजुकेशन डिटेल पूछेगा, तो यहाँ पर फर्स्ट में आपको अपनी एजुकेशन डिटेल डालनी है, तो यहाँ पे मैं टेंथ डाल देता हूँ। इसके बाद सेकंड नंबर पे आपने किस बोर्ड से अपनी दसवीं पास की है वो आपको डालनी है, दसवीं आपने किस साल में पास की थी वो यहाँ पर डालना है, दसवीं के रोल नंबर यहाँ पर डालने हैं और दसवीं की जो सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको यहाँ पर डालने हैं। ये सभी चीज़ डालने के बाद आपको यहाँ ऐड पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप ऐड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक मैसेज आएगा कि आपका रिकॉर्ड सक्सेसफुल सेव हो चुका है, आपको यहाँ पर ओके कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी टेंथ क्लास का जो रिकॉर्ड है वो यहाँ पर सेव हो चुका है। अगर इसमें कोई गलती होती है तो यहाँ पर क्लिक करके आप उसे चेंज भी कर सकते हैं। अगर ये पूरा ही गलत है तो यहाँ पर क्लिक करके इस पूरे को आप डिलीट करके दोबारा से भी डाल सकते हैं। इसी प्रकार से आपको ट्वेल्थ की, बीए की, ग्रेजुएशन की या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन आपने की हुई है तो वो सारी डिटेल आप डालकर उन्हें सेव कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने सब्जेक्ट भी चूज़ करने हैं। आपने दसवीं सेलेक्ट करी हुई है ऊपर, तो यहाँ नीचे भी दसवीं में जो जो सब्जेक्ट थे वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने हैं। तो सबसे पहले आप इंग्लिश सेलेक्ट कर लीजिए, उसके अंदर आपके कितने नंबर थे वो आपको यहाँ पर डाल देने हैं। आपने टोटल नंबर में से कितने नंबर प्राप्त किए थे वो आपको यहाँ पर डालने हैं और आपकी जो परसेंटेज है वो कितनी बनी थी वो आपको यहाँ पर डालनी है।
ये सब चीज़ डालने के बाद आपको ऐड न्यू रो पर क्लिक कर देना है। तो एक एक करके सभी सब्जेक्ट आपको इस प्रकार से डाल देने हैं और उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपकी एजुकेशन डिटेल के अकॉर्डिंग ये दिखा देगा कि आप किस फॉर्म को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसने दिखा दिया है कि अग्निवीर जनरल ड्यूटी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके सामने आपको कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद I agree का एक ऑप्शन आएगा, उसे एग्री करते ही आपका फॉर्म यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। इसे देखने के लिए आपको हिस्ट्री पर जाना होगा। तो जैसे ही आप हिस्ट्री ऑफ एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे तो जो फॉर्म आपने यहाँ पर अप्लाई किया है उसके बारे में पूरी डिटेल ये दिखा देगा। जिस प्रकार से आपका नाम दिखा देगा, आपके रोल नंबर, यहाँ पर जो एडमिट कार्ड में रोल नंबर आएंगे वो यहाँ पे शो कर देगा, और आपने जिस ट्रेड से अप्लाई किया है वो यहाँ पे दिखा देगा, आपने किस टाइम पे इसे सबमिट किया था वो यहाँ पे दिखा देगा, किस समय आप सबमिट कर सकते हैं इस फॉर्म को, यहाँ पर ऑटोमेटिक्स वो लिंक आ जाएगा। यहाँ पर आपको उसे अप्लाई करना ज़रूरी है, तभी ये फॉर्म आपका जो सबमिट है वो समझा जाएगा। यहाँ पर व्यू करके आप अपने फॉर्म को देख सकते हैं। अगर आपका फॉर्म कैंसिल हो गया है तो यहाँ पर आपकी स्टेटस रिपोर्ट भी आ जाएगी। यहाँ से इसे आप ओपन कर सकते हैं और यहाँ से आप व्यू से आप इस फॉर्म को कंप्लीट देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जब भी इसका एडमिट कार्ड जारी होगा आपको इसे लॉगिन करने के बाद यहाँ एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर कर देना है, जिसके बाद आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा और आप इस रैली को देख पाएंगे।